अब तक हमने चरों वाले व्यंजकों के बारे में पढ़ा, कुछ उदाहरणों से हमने इन्हें अच्छे से जाना, लेकिन व्यंजकों से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएं जरूर होती है जो इन्हें समझने में कठिनाई उत्पन्न करती है। आइए इन्हें दूर करें। व्यंजकों से संबंधित मिथ्या धारणाएं। मिथ्या धारणा एक, सवाल, मनु की आयु x साल है, हर्ष से मनु दो साल छोटा है। हर्ष की आयु के लिए व्यंजक क्या होगा? X ऋण दो या x धन दो। कई बार दी जानकारी को जैसे पढ़ा जाता है वैसे ही चरों के पदों में लिखा जाता है। इस समझ से जवाब प्राप्त होता है x ऋण दो, जो कि एक गलत जवाब है। यहाँ x धन दो सही जवाब है। सही व्यंजक पाने के लिए दी हुई जानकारी को समझना बहुत जरूरी होता है। जैसे यहाँ मनु की आयु और हर्ष की आयु के लिए सारणी बना सकते हैं। जब मनु एक साल का होगा तब हर्ष तीन साल का होगा। जब मनु दो साल का होगा तब हर्ष चार साल का होगा। और इसी तरह सारणी को आगे बढ़ाया जा सकता है। संख्याओं में संबंध देखकर यह बताया जा सकता है कि हर्ष की आयु मनु की आयु से दो से अधिक है। इस समझ से दिए सवाल का सही जवाब प्राप्त होगा x धन दो। मिथ्या धारणा दो। सवाल, चर x के लिए मान तीन से पाँच एक्स का मान प्राप्त करें। तिरपन, पंद्रह। कई बार चर का मान पता होने पर व्यंजक का मान प्राप्त करना हो तो गुणन किए बिना x को तीन से बदल दिया जाता है। इस समझ से तिरपन यह गलत जवाब प्राप्त होता है। चर का मान व्यंजक में रखते समय पहले लिखी संख्या के साथ इस मान का गुणन किया जाता है। इस समझ से सही हल प्राप्त होता है पंद्रह। मिथ्या धारणा तीन। सवाल, दो एक्स धन चार को हल करने पर क्या प्राप्त होगा? छः, छः एक्स या इसका मान प्राप्त नहीं किया जा सकता। चरों का अर्थ ठीक से न समझने के कारण चर के लिए प्रयोग किए अक्षर को नजरअंदाज किया जाता है और दिए व्यंजक का मान छः या फिर छः एक्स प्राप्त किया जाता है। यह गलत समझ है। चरों वाले व्यंजकों जैसे दो एक्स धन चार का मान प्राप्त नहीं किया जा सकता। अगर चर का कोई निश्चित मान दिया हो तभी इन व्यंजकों का मान प्राप्त किया जा सकता है।
मिथ्या धारणा चार, सवाल, निम्न में से कौन सा व्यंजक समान नहीं है? सभी व्यंजकों में गुणन के चिन्ह का प्रयोग हुआ है, सिवाय पाँच एम बटे दो के। इस समझ के कारण ज़्यादातर पाँच एम बटे दो यह जवाब दिया जाता है, जबकि यह एक गलत समझ है। इसी तरह दो से विभाजन यानी डिवीज़न एक बटे दो से गुना होता है। यह न पता होने के कारण ऑप्शन दो जवाब दिया जाता है, यह भी एक गलत समझ है। गुणन के क्रम विनिमेयता गुणधर्म यानी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ़ मल्टीप्लिकेशन की समझ न होने के कारण m बटे दो गुना पाँच जवाब दिया जाता है। यहाँ ऑप्शंस एक, दो और चार का मान समान है, लेकिन पाँच बटे दो गुना m बटे दो में दो बार दो से विभाजन होने के कारण इसका मान इनके बराबर नहीं है, इसलिए सही जवाब है पाँच बटे दो गुना m बटे दो। आशा करते हैं इस वीडियो से आपकी कई मिथ्या धारणाएँ दूर हुई होगी और व्यंजक की अच्छी समझ बन गई होगी गई होगी गई होगी।